Hello friends, ITI technical information YouTube channel पे आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे CITS 2021 के प्रोस्पेक्टस के बारे में, क्योंकि जब आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो ये जो प्रोस्पेक्टस होते हैं उसमें कई महत्वपूर्ण बातें दी गई होती है। तो CITS करने से पहले या फिर CITS के फॉर्म ऑनलाइन भरने से पहले कुछ बातें जो आपको जानना अति आवश्यक है उनके बारे में हम जानेंगे। तो ये प्रोस्पेक्टस जो है वो डीजीटी के तरफ से, डायरेक्टर जनरल ऑफ ट्रेनिंग के तरफ से 2021 CITS करने वाले छात्रों के लिए जारी किया गया है। तो आइए जानते हैं इसके कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स जो आपको जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको CITS जो प्रोस्पेक्टस है उसमें all India common entrance test के बारे में दी गई है। तो ये टेस्ट क्या होता है? ये जैसे कि एंट्रेंस टेस्ट है जो CITS एडमिशन के लिए लिया जाता है। इसमें आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे जो जिसमें CBT के माध्यम से ये एग्ज़ाम करवाए जाएंगे। तो ये एग्ज़ाम जो है वो उसका डेट जो है दिया गया है, वो डेट आपका अगस्त में है, 20 और 21 अगस्त। वहीं बात की जाए सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट्स आपको ये जानना है कि आपका एग्ज़ाम जो होगा वो यदि CITS की बात की जाए तो ये एनुअल सिस्टम में एग्ज़ाम होता है, यानी कि वन ईयर में एक ही एग्ज़ाम होता है। और सेशन जो होगा वो आपका इस 2021 का जो सेशन शुरुआत होगा वो अक्टूबर 2021 से लेकर सितंबर 2022 तक होगा। तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है कि आपका सेशन जो शुरुआत किया जाएगा CITS का वो अक्टूबर 2021 से होगा और सितंबर 2022 तक आपका सेशन चलेगा। अब यहीं पे जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम जो होगा वो 20 और 21 अगस्त का होगा। अब जो है यहाँ पे एक पॉइंट जो होता है वो जानना ज़रूरी होता है कि कौन-कौन CITS के लिए अप्लाई कर सकता है। तो CITS के लिए अप्लाई करने के लिए NTC या फिर ITI, यानी कि या तो आप NTC की हो नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट या फिर NSC national apprenticeship certificate किए हैं NCVT से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट अब सबसे महत्वपूर्ण दिया गया है दोस्तों, वो SCVT को लेकर।
CITS जो है वो CITS जो है वो SCVT के छात्र नहीं कर सकते हैं। यदि SCVT के आप छात्र हैं तो आप CITS करना चाहते हैं तो उसके लिए एक उपाय है कि CIT आप SCVT से ITI पास होने के बाद आपको कम से कम वन ईयर का जो है, अगर आप NSC यानी कि नेशनल अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तब जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। CBT के छात्र को सबसे पहले अप्रेंटिसशिप करना होगा, उसके बाद वो CITS कर सकता है। इसके साथ ही CITS जो है वो डिग्री और डिप्लोमा वाले लोग भी कर सकते हैं। यदि आप डिप्लोमा और डिग्री के छात्र हैं तो आप CITS आसानी से कर सकते हैं। जो सिलेबस CITS के दौरान ITI के छात्रों को पढ़ना होता है वही सिलेबस जो है वो डिप्लोमा और डिग्री वाले छात्रों को भी पढ़ना होता है। यहाँ पे एज लिमिट कोई नहीं बाउंडेशन रखा गया है, यानी कि आपका कोई अपर लिमिट नहीं है, जब भी चाहें आप CITS कर सकते हैं। CITS के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो फ़ी रखा गया है वो जनरल और OBC के लिए आपका 500 रखा गया है। वहीं SC और ST के लिए और वोमेन कैटेगरी और EWS के लिए 300 रखा गया है। अब जो है आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम का पैटर्न जानना ज़रूरी है। एंट्रेंस एग्ज़ाम के पैटर्न में दो सेक्शन दिए जाते हैं। सेक्शन ए जो होता है वो आपका 75% होता है, जिसमें ITI से रिलेवेंट ट्रेड से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे यदि आप फीटर के ट्रेड के छात्र हैं तो आपका जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो फीटर ट्रेड से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। यदि आप इलेक्ट्रीशियन से हैं तो 75 प्रश्न जो होंगे आपके ट्रेड से पूछे जाएंगे। सेवन ट्वेंटी फाइव परसेंट जो प्रश्न होता है वो आपके क्वांटिटी एप्टीट्यूड और जो मैथ होता है, रीजनिंग होता है, लॉजिकल रीजनिंग और नंबर रीजनिंग जो होता है न्यूमेरिक, वो वहाँ से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। जो मैथ रीजनिंग से संबंधित प्रश्न होते हैं वो 25 प्रश्न होते हैं। अब सबसे महत्वपूर्ण सवाल जो है छात्रों का आता है कि सर CITS के लिए कितना खर्च करना पड़ेगा। तो दोस्तों CITS के लिए जो फ़ी होते हैं वो काफ़ी नॉमिनल होते हैं, ज़्यादा फ़ी होता नहीं है। आपको यहाँ पे टोटल अगर फ़ी की बात की जाए जनरल फ़ी स्ट्रक्चर, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरल फ़ी स्ट्रक्चर। यहाँ पे डेप्यूटेड का कैटेगरी है जो गवर्नमेंट के में काम करने वाले जो अनुदेशक होते हैं उनको ट्रेंड किया जाता है CITS के माध्यम से, तो उनके लिए ये फ़ी स्ट्रक्चर रखा गया है। और जो छात्र जो होते हैं, जैसे कि ITI के छात्र होते हैं, तो उनको प्राइवेट जनरल के रूप में रखा जाता है और प्राइवेट एसटी एससी के रूप में रखा जाता है। तो यहाँ पे तकरीबन 1500 जो है, और ये जो है इसमें 900 रुपया हाफ ईयरली ऐड कर लेंगे तो पंद्रह नौ चौबीस पच्चीस सौ रुपया तकरीबन आपके जो है कोर्सेज के फ़ी होते हैं। और इसमें हॉस्टल चार्ज अलग से इंक्लूड नहीं है। हॉस्टल के लिए आपको पर मंथ हंड्रेड रुपीज़ देने होते हैं और अलग-अलग कॉलेजों में हॉस्टल के चार्ज जो है वो अलग-अलग हो सकते हैं। वहीं फ़ी की बात की जाए तो भारत सरकार के जो कॉलेज होते हैं वहाँ पे सभी जगह फ़ीस समान होता है, बट जो है कुछ कॉलेज जो होते हैं जो आई टी ओ टी बोला जाता है, जहाँ पे फ़ी जो है वो अकॉर्डिंग टू स्टेट गवर्नमेंट और I T I T, I T O T जो प्राइवेट हैं वो अपने हिसाब से पेमेंट रखते हैं कोर्स फ़ी में। तो बात की जाए कोर्सेज फ़ी तो वो तकरीबन तीन हज़ार पैंतीस सौ में आपके CITS के कोर्स हो जाते हैं। इसके साथ ही आपको जो है लॉजिंग और फूडिंग जो है वो अलग से लगता है, तो आप जितना खाना खाएंगे उसके हिसाब से आपको पर मंथ या फिर वन ईयर का खर्च पड़ जाएगा। तो आप तकरीबन पर डेज भी अगर वन हंड्रेड रुपीज़ के मील खाएंगे, भोजन करेंगे तो तकरीबन तीन हज़ार रुपया आपके वो, और एक साल का होता है तो बारह तीन छत्तीस हज़ार आपके वो खर्च होंगे और तकरीबन तीन हज़ार रुपये आपके कोर्स के, तो उनचालीस चालीस हज़ार रुपया अगर आप खर्च करते हैं तो आपका CITS कंप्लीट हो जाता है। ये है जनरल छात्रों के लिए। वहीं एस टी एस सी और ई डब्ल्यू एस के छात्रों को कुछ कम खर्च होगा। तो ये है जानना सबसे ज़रूरी बातें होती हैं जो CITS के छात्रों को जानना बहुत ही आवश्यक होता है। अब जो है यहाँ पे सब डेट्स, इंपॉर्टेंट डेट्स जो दिए गए हैं ये आप जान लीजिए। यहाँ पे जो डेट्स दिए गए हैं वो आपके फॉर्म फिलअप जो है वो 19 तारीख से आज से शुरू हो गया है। उसके बाद आपको 2 अगस्त तक आपके फॉर्म फिलअप करवाए जाएंगे। 2 अगस्त तक शाम के 5 बजे तक ही आपके फॉर्म फिलअप होंगे। मॉक टेस्ट के लिए लिंक एक्टिव किया जाएगा, वो 8 अगस्त से 16 अगस्त तक रखा जाएगा। और वहीं आग बात की जाए एडमिट कार्ड और एग्जामिनेशन हॉल टिकट जो है डाउनलोड करने के लिए वो 8 अगस्त डेट दिया गया है। वहीं 20 अगस्त और 21 अगस्त को जो है वो phase wise computer based exam होंगे और 26 अगस्त को ही आपके जो है सीबीटी के एग्ज़ाम के रिजल्ट भी दिए जाएंगे। तो काफ़ी कम समय आपके पास दिया जाएगा रिजल्ट के लिए।
और एग्जामिनेशन के लिए भी आपको काफ़ी कम समय, 20 दिन का ही समय दिया जाएगा। उसी दौरान आपको अपना ट्रेड के और मैथ और रीजनिंग का प्रैक्टिस करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। 31 अगस्त से फर्स्ट काउंसलिंग 4 अगस्त 4 सितंबर तक होंगे और 6 सितंबर से 11 सितंबर तक सेकेंड काउंसलिंग किया जाएगा और थर्ड काउंसलिंग जो होंगे वो 14 सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक दिया जाएगा। तो ये सारा डेट जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर की बात की जाए तो 28 एग्जामिनेशन सेंटर जो है all India entrance test exam के लिए दिए गए हैं। हम बात करेंगे यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स और है जो जानना आपके लिए ज़रूरी है। जो कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्किंग जो CITS के अंतर्गत आता है उसमें जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के छात्र हों और इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी मेंटेनेंस के जो छात्र हैं और कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्किंग मेंटेनेंस के छात्र हैं, इन तीनों ट्रेड के जो छात्र होंगे, ये तीनों ट्रेड के जो छात्र होंगे वो CITS के अंतर्गत इस ट्रेड के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। यानी कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्किंग कोर्स के अंदर CITS के अंदर इनका नामांकन होगा। अब भाई कॉस्टोमोलॉजी के अंतर्गत भी आप देख सकते हैं कि ITI के अंतर्गत दो ट्रेड होते हैं, लेकिन CITS के अंतर्गत दोनों ट्रेड का समावेश एक ही में कर दिया गया है। वहीं बात की जाए ड्राफ्टमैन सिविल का, तो ड्राफ्टमैन सिविल और सर्वेयर का जो ट्रेड होता है, ITI में दो ट्रेड होते हैं अलग-अलग, ड्राफ्टमैन सिविल और ड्राफ्टमैन सर्वेयर। तो इन दोनों ट्रेड के लिए जो है CITS के अंतर्गत एक ही ट्रेड किया गया है। तो इस तरह से कई ट्रेड जो है जिनका समावेश करके CITS में एक ट्रेड कर दिया गया है। तो यहाँ पे electronic mechanics, mechanic, consumer electronic appliance और टेक्नीशियन पावर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के अंतर्गत रखा गया है। कुछ ट्रेड और है जिसका जानना जरूरी है, जैसे कि मैशनिस्ट और ऑपरेटर एडवांस मशीन टूल के अंतर्गत इन दोनों को एक ही ट्रेड में समावेश कर दिया गया है CITS के अंतर्गत। वहीं वेल्डर के अंतर्गत आप देख सकते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रेड है वेल्डर, जिसके अंतर्गत welder, welder T A G T A W और welder pipe, welder structural, welder fabrication and fittings and welder and inspection, इन सभी के लिए अलग-अलग ITI में ट्रेड होते हैं। उन सभी ट्रेड को एक CITS के अंतर्गत वेल्डर ट्रेड के अंतर्गत रखा गया है। तो ये जो ट्रेड हैं जिनका जानना अपन बहुत ही ज़रूरी है। अब जो है दोस्तों कुछ और भी सीट के बारे में जान लीजिए कि किस ट्रेड में कहाँ पे किस कॉलेज में कितने सीट दिए गए हैं, इसके बारे में यहाँ पे विस्तृत से नीचे जानकारी दी गई है, आप इसका चेक कर सकते हैं। अब जो है जानना ज़रूरी होगा कि आपके किस कॉलेज में हॉस्टल की फैसिलिटीज़ है या नहीं है। तो हॉस्टल की फैसिलिटीज़ जो है दोस्तों वो यहाँ पे कई कॉलेज में है और कई कॉलेजेज में नहीं भी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एन एस टी I Mumbai में हॉस्टल मेंस के लिए है लेकिन वुमेंस के लिए नहीं है। एन एस टी I Kanpur में आप देख सकते हैं मेंस और वुमेंस के लिए हॉस्टल फैसिलिटी दी गई है। एन एस टी I Kolkata में मेंस और वुमेंस के लिए हॉस्टल दिया गया है। एन एस टी I Hyderabad में आप देख सकते हैं मेंस के लिए हॉस्टल है, गर्ल्स के लिए हॉस्टल नहीं है। चेन्नई में मेंस के लिए हॉस्टल है, गर्ल्स के लिए हॉस्टल नहीं है। वहीं लुधियाना में बात की जाए तो मेंस के लिए हॉस्टल है और गर्ल्स के लिए हॉस्टल नहीं है। अब जो है जोधपुर, हल्द्वानी, भुवनेश्वर, इन सभी एन एस टी I college में आपको ना तो मेंस के लिए हॉस्टल प्रोवाइड किया जा रहा है, ना ही फीमेल्स के लिए हॉस्टल दिया जा रहा है। तो यहाँ पे आप हॉस्टल के बारे में भी, वाईफाई, लाइब्रेरी, इन सभी के बारे में इस प्रोस्पेक्टस में दिया गया है। वहीं I T O T के बारे में भी यहाँ पे सीट, हॉल्स और जो हॉस्टल है उसके बारे में बताया गया है। तो ये था महत्वपूर्ण जानकारी जो CITS prospectus 2021 के बारे में आपको एडमिशन लेने से पहले जानना बहुत ही जानकारी है। I think मैंने सभी पॉइंट्स जो है CITS के बारे में, जो प्रोस्पेक्टस के बारे में मुख्य बातें थी हमने बताया। यदि इसके अलावे भी अगर आपको कोई पॉइंट्स जानना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई जल्द से जल्द देने का प्रयास करेंगे। तो ये था महत्वपूर्ण जानकारी CITS के लिए। फॉर्म शुरू हो चुके हैं, काफ़ी कम समय मिलता है फॉर्म फिलअप करने के लिए। 2 अगस्त तक लास्ट डेट रखा गया है, इससे पहले आप अप्लाई ज़रूर कर दें। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि आपको CITS, ITI apprentice से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए इसी को लेकर फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।